ओम सिरीगनी सायनम दूस्तू एस्टू समाधन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज 21 वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 जनवरी सौंबार के रासी फल के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके मित्रों का आपको भरपूर सेयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तों आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का दिन आर्थिक दरश्टी कोन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके विवसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथी साथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्य ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्य ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आपके लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पेरिणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को मनोबल भी बड़ेगा जिसके करण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर शामना भी करेंगे और उस पर आपको शफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रिया काबू में आ देंगी या दोस्तो साती सात पेसे के लेंदेन में भी आज आपको सावधानी रखना आती आवसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असान्ती तथा तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्न लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फायदेबंद साबित होगा दोस्तो साती सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अति आवस शकता है अन्यता विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुँचे जिया दोस्तो अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तयार रहना होगा अन्यता इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन सम्मंदित समस्याओं को भी सुल जाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी क्योंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवशकता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली हैं दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल हैं दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में गहनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रह नक्षत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सभी कर रहे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथ इसाथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविश्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तों साती सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगासनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है औ आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तों आज आप इसनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान शिव के दरिद्राय दहन शिव श्रोत का पाट अविश्य करें जैदोस्तों धन सुक्संपत्ती का वास होगा घर में धन लाब भी होगा और आपको अनेक प्रिकार के सुब फरोक की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त्र कारने भगवान शिव के आशिरवाद से बहुत याशनी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान शिव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भूलेना तवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद